नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यदि सोमवार के दिन आपको भी यह संकेत मिलते हैं तो समझ जाइए कि आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला है। mahadev आपकी भक्ति से अत्यंत प्रसन्न है। दोस्तों, सोमवार का दिन देवों के देव mahadev की पूजा आराधना का दिन होता है। इस दिन जो भी मनुष्य मन में सच्ची श्रद्धा रखकर भगवान भोलेनाथ की शरण में जाता है, भोलेनाथ उसके समस्त कष्टों का नाश करते हैं। शिव जी अपने भक्तों से पंच पकवान के भोग, हीरे माणिक मोती अथवा सुवर्ण की अपेक्षा नहीं रखते हैं। सच्चे मन से चढ़ाई हुई एक बूंद जल भी भोलेनाथ को प्रसन्न कर देती है। आपको जीवन में कोई भी समस्या हो, अगर सच्चे मन से भोलेनाथ के पास जाते हैं तो वे आपको कभी निराश नहीं करेंगे। और जब भोलेनाथ अपने भक्त पर प्रसन्न होते हैं तो उसे इतना देते हैं कि जिसकी वह मनुष्य कल्पना भी नहीं कर सकता। दोस्तों, जिस व्यक्ति पर mahadev की कृपा होती है, वह साधारण जीवन ही जीना पसंद करता है। ऐसा मनुष्य झूठ मूठ का दिखावा नहीं करता है। वह कभी दूसरों को नीचा दिखाने का प्रयास नहीं करता है और कभी दूसरों के लिए कड़वी बातें नहीं कहता है। ऐसा व्यक्ति कभी दूसरों का जानबूझकर अपमान नहीं करता है। वह सभी को समान दृष्टि से देखता है। उसके मन में कभी किसी के लिए कपट नहीं होता है और वह जानबूझकर कभी दूसरों के साथ धोखा नहीं करता है। mahadev का प्रिय भक्त पशुओं पर दया करता है। वह कभी किसी निष्पाप पशु पर अत्याचार नहीं करता है। इन लोगों को पशुओं की सेवा करना अत्यंत प्रिय होता है। शास्त्रों में कहा गया है, जो व्यक्ति धनवान होकर भी कभी अपने पैसे पर घमंड नहीं करता है, ज्ञानी होकर भी अपने ज्ञान पर अहंकार नहीं करता है, हमेशा ही दूसरों के साथ विनम्रता से पेश आता है, चाहे बड़ा हो या छोटा, सभी के साथ प्रेम से व्यवहार करता है, तो उस व्यक्ति पर mahadev की कृपा होती है। mahadev की कृपा से ही उसके अंदर ऐसे तेजस्वी लक्षण दिखाई देते हैं। शास्त्र कहते हैं, जिस प्रकार से नदी अपना जल खुद नहीं पीती है, वृक्ष अपने फल खुद नहीं खाते हैं, बादल उनके द्वारा उगाया हुआ अनाज नहीं मांगते हैं, उसी प्रकार से mahadev के भक्त अपना जीवन परोपकार में बिताते हैं। वे बिना किसी स्वार्थ के ही दूसरों की मदद करते हैं, बदले में कुछ पाने की इच्छा नहीं रखते हैं। ये दूसरों को खुशियां देने के लिए जीवन भर परिश्रम करते हैं, सदैव ही दूसरों की मदद के लिए तत्पर रहते हैं। इसी कारण से ही तो ये लोग mahadev के सबसे अधिक प्रिय होते हैं।
जो व्यक्ति बहुत अधिक बलवान होने पर भी क्षमाशील हो, अर्थात बलवान होकर भी कमजोर लोगों पर अत्याचार नहीं करता हो और अपने बल पर कभी घमंड नहीं करता हो, ऐसा व्यक्ति mahadev का सबसे अधिक प्रिय होता है। भगवान शिव कहते हैं, जो व्यक्ति निर्धन होने के बावजूद भी दान करता हो, अपने पास पैसे ना हो तब भी दूसरों की मदद को ठुकराता नहीं है, हमेशा ही दूसरों की मदद के लिए आगे आता है। घर में अनाज न हो तब भी भूखों के लिए अन्न का प्रबंध करता हो, ऐसा व्यक्ति मुझे सबसे अधिक प्रिय होता है। ऐसे गुण हर व्यक्ति के अंदर नहीं पाए जाते हैं, बल्कि ये गुण mahadev की कृपा से ही कुछ ही मनुष्यों के अंदर होते हैं। जो मनुष्य दुर्लभ वस्तुओं को पाने की इच्छा नहीं रखते, नाशवान वस्तुओं के विषय में कभी शोक नहीं करते हैं और विपत्ति आने पर कभी घबराते नहीं हैं, डटकर उसका सामना करते हैं, तो ऐसे लोगों पर mahadev की ही कृपा होती है। लेकिन ऐसे लोगों को क्रोध भी बहुत जल्दी आता है, वे अपने क्रोध पर नियंत्रण नहीं कर पाते हैं, लेकिन ये लोग कभी दूसरों का नुकसान नहीं करते हैं। यह गुण उनके अंदर mahadev की कृपा के कारण ही होता है। लेकिन यदि आप सोमवार को mahadev पर बेलपत्र और जल चढ़ाते हैं तो निश्चित ही आपका क्रोध शांत रहेगा। दोस्तों, अगर आपके अंदर भी ऐसे लक्षण है तो आप समझ जाइए कि mahadev की आप पर कृपा है और आपको सोमवार के दिन mahadev के ये सात संकेत मिलते हैं तो अब आपका बुरा वक्त समाप्त होने वाला है और आपके जीवन में अच्छा समय शुरू होने वाला है। आपके सभी दुखों का और परेशानियों का अंत होगा और आपके जीवन में सुख समृद्धि लौट आएगी। यह संकेत प्रकृति के द्वारा, स्वप्न के माध्यम से अथवा पशु पक्षियों के द्वारा भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। इसीलिए इन संकेतों को भूल से भी नजरअंदाज ना करें। तो चलिए जान लेते हैं उन सात संकेतों के बारे में। सबसे पहला संकेत है ब्रह्म मुहूर्त पर जागने पर चंद्रमा के दर्शन। सोमवार के दिन इस संकेत का मिलना बहुत ही शुभ माना जाता है। चंद्रमा भगवान शिव के मस्तक पर विराजमान है। चंद्रमा समस्त संसार को शीतलता प्रदान करता है। यदि सोमवार के दिन आपकी नींद अचानक ही सुबह ब्रह्म मुहूर्त पर खुलती है और आपको आकाश में चंद्रमा के दर्शन होते हैं तो आपके जीवन में खुशियां आने वाली है। आपका भाग्य और भी अधिक प्रबल होगा। जहां पर आप कदम रखेंगे वहां पर आपको सफलता मिलेगी। दूसरा संकेत है सफेद नंदी के दर्शन। नंदी भगवान शिव के वाहन है।
जहां पर शिव होते हैं वहां पर नंदी अवश्य ही होते हैं। इसीलिए भाग्यशाली लोगों को ही सोमवार के दिन सफेद नंदी के दर्शन होते हैं। यदि आपको सोमवार को नंदी दिखाई देते हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि नंदी जी आपको भगवान शिव का आशीर्वाद देने आए हैं। भोलेनाथ की कृपा से अब आपके रास्ते में जितनी भी समस्याएं थी वह समाप्त हो चुकी है और आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है। नंदी के दिखाई देने पर उन्हें हाथ जोड़कर प्रणाम करना न भूले। तीसरा संकेत है नाग देवता के दर्शन होना। भगवान भोलेनाथ अपने गले में नागराज वासुकी को धारण करते हैं। इसी कारण से सोमवार को नाग देवता के दर्शन होना भगवान शिव के दर्शन होने के समान ही माना गया है। यदि आपको सोमवार को नाग देवता के दर्शन होते हैं तो आपकी धन से जुड़ी समस्याओं का अंत होगा। भगवान शिव की कृपा से आपकी दरिद्रता का नाश होगा। चौथा संकेत है एकांत में बैठे स्त्री और पुरुष के दर्शन। यदि सोमवार के दिन किसी वृक्ष के नीचे अथवा भगवान शिव के मंदिर के पास कोई स्त्री और पुरुष दिखाई दे तो यह शुभ संकेत समझना चाहिए। यदि ऐसा दृश्य आपको दिखाई देता है तो आपको एक अच्छे जीवन साथी की प्राप्ति होगी। यदि आप विवाहित है तो पति पत्नी के बीच में प्रेम और भी अधिक बढ़ेगा और दोनों का जीवन सुखमय बीतेगा। पांचवा संकेत है काले कुत्ते का दिखाई देना। यदि सोमवार के दिन आपके द्वार पर कोई काला कुत्ता आता है तो इसे शुभ संकेत समझ ले। कुत्ते के साथ हमें कभी दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए। नंदी के समान ही कुत्ते भोलेनाथ को अतिप्रिय है। जो भी काले कुत्ते की सेवा करता है, उसे रोटी खिलाता है, उस पर भगवान शिव सदैव प्रसन्न रहते हैं। सोमवार को काले कुत्ते का घर पर आना यह संकेत है कि आपके जीवन पर आने वाला कोई बड़ा संकट टल चुका है। छठा संकेत है मिट्टी के घड़े का दिखाई देना। यदि सोमवार के दिन आपको दूध अथवा पानी से भरा हुआ कोई मिट्टी का घड़ा दिखाई पड़ता है तो यह शुभ संकेत समझना चाहिए। यह संकेत है कि आपके जीवन में अच्छा वक्त आने वाला है और आपका बुरा समय समाप्त होने वाला है। सातवां संकेत है भस्म लगाए हुए व्यक्ति के दर्शन। भस्म भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। यदि सोमवार को भस्म लगाई हुई कोई व्यक्ति अथवा किसी अघोरी के दर्शन होते हैं तो उन्हें साक्षात शिव का ही रूप मानकर उन्हें नमस्कार करना चाहिए। भस्म लगाई हुई व्यक्ति का दिखाई देना यह संकेत देता है कि आपको उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति होगी, आपके सभी रोगों का नाश होगा। तो दोस्तों, क्या आपको भी सोमवार के दिन ऐसे सात संकेत मिलते हैं तो कमेंट करके अवश्य बताएं। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में हर हर mahadev लिखना न भूले। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका धन्यवाद।